नाव वी आर गोईन टो स्टड़ी CLA केरी लुक अहेड एडर जैसा कि हमने RCA में देखा था कि हमारा कोई भी फूल एडर प्रीविएस केरी पे डिपेंडेंट हो रहा था और उस केरी के अनवेलेबिलीटी की वज़े से RCA का टोटल डिले नमबर ओप बिच पे डिपेंडेंट हो गया था केरी लुक अहेड एडर में हमने सिर्फ एक कॉंसेप जोड़ा कि हम सारी केरी को आपको एक साथ प्रोडियूस करके दे देते हैं हम केरी मेकेनिजम बनाते हैं जो केरी को प्रोडियूस करता है अगर ऐसा हम कर देते हैं तो हम कॉंस्टेंट टाइम में ये कह सकेंगे कि हम ये काम आराम से कर सकते हैं इर्रेस्पेक्टिव ओफ एन लेकिन उसकी अपनी सर्टें हर्डल्स होंगी उसको भी देखना पड़ेगा तो अब अपन चलते हैं अब अगर बात करते हैं मेरे पास अगर मैं सं की बात करूं तो समीज नटिंग बट XI, XOR YI, XOR CIN C OUT क्या होता है XI, YI, XICIN PLUS YICIN नौ, बहुत ध्यान से मेरी बात को देखिएगा जब मैं इसको लिखता हूँ तो मैं ये लिख सकता हूँ XI plus YI C in हाई या ना और ये आपका C out अब बहुत ध्यान से देखना अगर XI, YI 1 है XI, YI 1 है तो क्या ये value पे dependent होंगे आप नहीं होंगे क्योंकि 1 plus anything your output will be 1 only हाई या ना XI, YI अगर 1 है तो हम इस पे dependent नहीं है इस पे dependent नहीं है का मतलब हम previous carry पे ही dependent नहीं है हाई या ना हम previous carry पे dependent नहीं है इसका मतलब हमारा output सिर्फ पर सिर्फ इस पे dependent है अगर ये दोनों का multiplication 1 हो जाए तो पूरा resultant 1 हो जाएगा that's why this term is called generator क्योंकि ये आपको generate करके दे दे रहा है हाई ना लेकिन अगर ये term 0 होई अगर ये term 0 होई तो या तो फिर ये term आपको produce करके दे दे तो इस case में एक ही चीज़ है या तो इन दोनों में से कोई एक value 0 हो और कोई दूसरी value 1 तो 0 1 will give you 1 हाई ना तो आपका जो c in था वही आपका output में propagate हो जाएगा clear है अगर दोनों value 0 होई तो फिर तो आपका c in propagate होगा ही नहीं आपका carry क्या होगा 0 होगा मतलब अगर ये दोनो 0 और 1 है 0 और 1 उस case में आपका carry in propagate होगा that's why this term is called propagator कौन सा आपका x i plus y i अब एक बात आप जानते हैं कि आपका समझे produce होता है तो एक full adder 2 half adder प्लस ओवन और gate से बनता है ये बात हम पढ़ चुके हैं DLD में नहीं तो अभी अमारे example में आने वाला है टेंशन मत लीजिए तो फूल एडर दो हाफ एडर से बनता है तो हम ये value calculate कर चुके हैं हम इसी calculation को हम अपनी carry में योज करते हैं तो चाए में x i प्लस y i लिखूं या यहां पर x i x or y i लिखूं बात बराबर हैं क्यों क्योंकि ये दोनो 0 और 1 हैं तबी आपका ये propagator कहलाता है तबी c in आपका c out बनता है तो ये भी output 1 तबी देता है जब दोनों में एक term आपकी क्या है 1 है और दूसरी 0 है तो this that's why आप इस चीज़ को इस एक चीज़ से replace कर सकते हो no issue at all तो अब आपको एक चीज़ समझ में आ गई कि कौन generator और कौन propagator और क्यों ऐसा बोलते हैं क्योंकि ये बहुत से लोग पढ़ाते नहीं हैं सही बोलते हैं इसको propagator बोलते हैं इसको जन्देटर बोलते हैं let c0 is carry in यह आपका carry in है c0 तो c1 क्या होगा x0 y0 plus x0 y0 c0 है ना इस चीज़ को में बोलता हूँ generator 0 और इस चीज़ को में बोलता है प्रपोगेटर 0 है ना तो अब मैं लिख सकता हूँ c1 is equal to g0 plus p0 c0 है ना अब c2 same mechanism apply करो g1 plus p1 और c1 है ना now put the value of c1 c1 की value जब आप put करोगे तो what you will get यहाँ पर g1 plus c0 c1 की value put करोगे तो p1 g0 and p1 p0 है ना यह मैंने c1 की value put कर दी now what is c3 c3 is nothing but g2 plus p2 c2 है ना now put the value of c2 जो c2 आपको मिला तो g2 plus p2 और यह पूरी चीज़ multiply होगी तो p2 g1 p2 p1 g0 p2 p1 p0 है ना मैं यह value previous से multiply कर दे रहाँ now c4 what is c4 that is g3 plus p3 c3 now अब आप करिये क्या g3 now this whole term is multiply by p3 तो p3 g2 plus p3 p2 g1 plus p3 p2 p1 g0 plus p3 p1 sorry p3 p2 p1 p0 यह पूरी पूरी previous term p3 से multiply हो गई तो यह पूरा का पूरे चीज़ open हो गया है ना अब आप एक बात ध्यान में रखिए अगर मैं बात करता हूं c1 की g0 p0 c0 आपको initially available है no doubt at all c2 की बात करते हैं तो g1 p1 g0 p0 p0 p1 p0 यह भी आपको available है g2 p2 g1 p2 p2 p1 p0 everything is available at this starting point है ना तो मैं यह कह सकता हूं कि c0 c1 c2 और c4 c1 c2 c3 c4 हम सारी की सारी value calculate कर सकते हैं बीना रुकावट के बीना किसी carry पे dependent हो करके है ना और यही हमारा मकसद था लेकिन मकसद में आपको एक चीज हर्डल लग रही है वो यह यहां पर अगर मैं बात करूं number of end gate की तो कितने एक p0 c0 और number of or gate की तो एक two input और two input end gate अगर मैं यहां पर बात करूं तो दो end gate की ज़रुत है two input end gate here two input end gate here लेकिन तीन input or gate यहां चाहिए c2 को calculate करने के लिए clear है c3 को calculate करने के लिए मुझे कितने end gate लगें एक end gate p2 g1 दूसरा end gate p2 p1 g0 और तीसरा end gate p2 p1 p0 है यह ना मतलब यहां तक तो two input end gate की requirement थी बट यहां आते आते तीन input end gate की requirement हो गई और अगर मैं बात करता हूं और gate की तो एक दो तीन चार input or gate चाहिए एक अगर मैं c4 की बात करता हूं तो एक end gate दूसरा तीसरा और चौथा चार end gate अगर मैं highest end gate के number of inputs की बात करूं तो four input end gate इधर और four input end gate इधर चाहिए और अगर मैं or gate की बात करता हूं तो मुझे पांच input or gate c4 को calculate करने में चाहिए हाँ या ना अब practically सोचिए कि two input end gate का जितना delay है four input end gate का उतना ही delay होगा let मान लेते हैं somehow हम mechanism लगा के बना लिये तो क्या two input end gate का delay 64 input end gate के delay के equal होगा ये तो सोचना impossible है और एसा assumption लगाना भी impossible है इसका मतलब ये है कि अगर आपके चार bit के numbers है तो ये चीज calculate करना वर्दी है लेकिन अगर आपके two 64 bit numbers है तो आप पहले सब का carry निकालोगे तो जब आप 64 का carry निकालोगे तब आपका 64 input end gate चाहिए होंगे और 65 input एक और gate चाहिए होगा ये practically possible नहीं है तो पूरे को हम इस तरीके से ना करके हम कुछ और mechanism apply करते हैं तो वो अपन देखते हैं उससे पहले एक question बहुत जादा design होता है इसी concept पे लेकर करके number of end gates in end bit CLA तो अभी देखिएगा c1 में 1 c2 में 2 c3 में 3 end gate की बात कर और c4 में 1 2 3 4 है या ना तो मतलब end bit में कितना 1 plus 2 plus 3 up to n that is nothing but n into n 10 plus 1 by 2 अगर मैं 4 bit की बात करता हूं तो 4 bit में कितना with the formula 4 into 5 by 2 that is 10 calculate करते हैं एक 2 3 4 5 6 7 8 9 10 है ना तो 8 bit में भी आप calculate कर लीजेगा that is nothing but 8 upon 8 into 9 by 2 that is 36 end gate now यहां पर एक assumption मेंने लिया है कोई number of inputs पर कोई restriction नहीं है 2 input end gate is equal to n bit input n input end gate बराबर है दोनों इसलिए मैंने लिख दिया है यह star assume number of or gate in end bit CLA इसमें एक end gate दो end gate दो end gate का मतलब sorry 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 कितने or gate एक or gate दूसरा or gate यहां यहां two input or gate चाहिए यहां तीन input or gate यहां 4 input और यहां 5 input पर चाहिए हर जगे पर कितने एक एक तो one plus one plus one up to end that is nothing बट यह end times ऐसा लिखिएगा that is end again यहां पर assumption के no restriction on fan in clear है